भारत का इतिहास भारत का इतिहास और संस्क्रिती भारत नच्छिन एसिया में श्थित एक देश है जिसकी सीमा उत्तर पक्षिम में पाकिस्थान, उत्तर में चीन और नेपाल, उत्तर पूर्ब में भूटान, पूर्ब में बंग्रादेश और म्यानमार और दक्षिन में के बाद दुन्या का दूसरा सबस्यदिक आबादी वाला देश है भारत का एक सम्रिद्स इतिहास और संस्कृती है जिसमें सिंधु घाटी सब्याता से मानोज बस्ति के साक्ष्या मिलते हैं लगभग 2600 इसापूर्व से 1900 इसापूर्व तक फली फूली सद्यों से भारत पर कई अलग-अलग सम्राजियों का सासन रहा जिसमें मावरिया सम्राज्या, गुप्त सम्राज्या, मुगर सम्राज्या और ब्रिटिस सम्राज्या सामिल है भारत ने सन 1947 में ब्रिटिश सासन से स्वतंत्र प्राप्त किया और तब से क्रिशी, विनिर्मान और सेवाओं जैसे उद्योगो सहित एक विविद अर्थ बिवस्था के साथ एक संगिनिय लोक तामतरिक गनराज्या के रूप में विक्षित हुआ है भारत कई धर्मों का भी घर है जिसमें हिंदू धर्म, इसलाम, इसाय धर्म, पौध धर्म और सिख धर्म सामिल है हिंदी और अंग्रेजी भारत की आधिकारिक भासाये हैं हाला कि फुरे देश में कई छेत्रे भासाये बोली जाती है